हेलो गाइज, हमारे चैनल हिंदी 24 में आपका स्वागत है। हम आपके लिए लेकर आए हैं करंट अफेयर से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होने वाले हैं। क्वेश्चन शुरू करें इससे पहले यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें और अपडेट रहें नई नई जानकारियों से। और वीडियो के नीचे जो ये निशान दिए हुए लाइक करें, SHARE करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करना न भूलें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, भारत ने हाल ही में किस देश के साथ स्वास्थ्य क्षेत्र में सहयोग हेतु समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका आंसर है इटली। भारत ने हाल ही में स्वास्थ्य क्षेत्र के सहयोग हेतु समझौता ज्ञापन पत्र के इटली के साथ हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका की किस यूनिवर्सिटी ने आकाशगंगा के ब्लैक होल के नज़दीक तारे की खोज की घोषणा की है? इसका आंसर है नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी। अमेरिका की नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी ने आकाशगंगा के ब्लैक होल के नज़दीक तारे की खोज की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेल मंत्रालय ने परियोजना स्वर्ण के तहत किस स्थान से पहली स्वर्ण राजधानी ट्रेन की शुरुआत की? इसका आंसर है नई दिल्ली से। नेक्स्ट, भारत की किस महिला खिलाड़ी ने वर्ल्ड वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप में नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाते हुए कुल एक सौ चौरानवे किलो वजन उठाकर गोल्ड मेडल जीता? इसका आंसर है सैखोम मीराबाई चानू ने हाल ही में एक सौ चौरानवे किलोग्राम वजन उठाकर गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कोलकाता और बांग्लादेश के बीच कौन सी रेल सेवा शुरू की गई है? इसका आंसर है बंधन एक्सप्रेस, जो हाल ही में कोलकाता और बांग्लादेश के बीच में शुरू की गई रेल सेवा है। नेक्स्ट, एयर इंडिया के अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है प्रदीप सिंह खरोला को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात, भारत सरकार द्वारा किस देश के परिवहन मंत्रालय को करीब 18.5 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी? इसका आंसर है अफगानिस्तान को भारत सरकार द्वारा परिवहन मंत्रालय को 18.5 करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की जाने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में 28 नवंबर 2017 को सौभाग्य योजना शुरू की गई? इसका आंसर है मणिपुर में। नेक्स्ट, विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप में भारत की मीराबाई चानू ने निम्न में से कौन सा पदक जीता? इसका आंसर है स्वर्ण पदक। मीराबाई चानू ने एक सौ चौरानवे किलोग्राम वजन उठाकर स्वर्ण पदक जीता। एक बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है। नेक्स्ट, CISCI द्वारा जारी अधिसूचना में अब बारहवीं परीक्षा पास करने के लिए पहले 40% की अपेक्षा कितने प्रतिशत अंक लाना आवश्यक होगा? इसका आंसर है 35%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीएससीई द्वारा जारी अधिसूचना में अब दसवीं पास परीक्षा पास करने के लिए पहले 35 प्रतिशत की अपेक्षा कितने प्रतिशत लाना आवश्यक होगा? इसका आंसर है 33 प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश द्वारा अमेरिका द्वारा उस पर प्रतिबंध के बावजूद भी अंतर्देशीय बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया गया? इसका आंसर है उत्तर कोरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के रक्षा मंत्री तेजस लड़ाकू विमान में उड़ान भरने वाले पहले विदेशी बने? इसका आंसर है सिंगापुर के रक्षा मंत्री तेजस लड़ाकू विमान में उड़ान भरने वाले पहले विदेशी बने। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में उच्च शिक्षा और इक्विटी परियोजना कहाँ पर शुरू की गई है? इसका आंसर है ओडिशा में। नेक्स्ट, अमेरिका में कितने मुस्लिम दे, देशों हेतु नए वीजा मानदंड जारी किए हैं? इसका आंसर है छह मुस्लिम देशों हेतु अमेरिका में नए वीजा मानदंड जारी किए हैं। नेक्स्ट, राष्ट्रपति ने हाल ही में राष्ट्रपति भवन में आयोजित समारोह में किस देश के प्रोफेसर हिरोशी मारुई को तीसरे प्रतिष्ठित आईसीसीआर भारतविद पुरस्कार से सम्मानित किया है? इसका आंसर है जापान। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत के किस खिलाड़ी ने अठारहवां विश्व स्नूकर खिताब जीता? इसका आंसर है पंकज आडवाणी ने। नेक्स्ट, निम्न में से किस बैडमिंटन खिलाड़ी को व्यक्तिगत खेल श्रेणियों में साल के सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार दिया गया है? इसका आंसर है किदाम्बी श्रीकांत को। नेक्स्ट, भारत और किस देश के बीच शहरी परिवहन क्षेत्र में प्रौद्योगिकी स्थानांतरण के क्षेत्र में सहमति बनी है? इसके लिए जल्द ही दोनों देशों के बीच सहमति ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए जाएंगे। इसका आंसर है ब्रिटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में किस वरिष्ठ किस वरिष्ठ नौकरशाह को जी ट्वेंटी वार्ता हेतु भाजपा का शेरपा चयनित किया गया है? इसका आंसर शशिकांत दास। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत की ओर से गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने किस देश के साथ नशीले पदार्थ एवं मानव तस्करी और आर्थिक अपराधों पर रोकथाम हेतु समझौते पर हस्ताक्षर किए? इसका आंसर है रूस के साथ। नेक्स्ट, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की बेटी इवांका ट्रंप हैदराबाद में किस कार्यक्रम में भाग लेने पहुंची? इसका आंसर है वैश्विक उद्यमिता शिखर सम्मेलन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने माउंट अगुंग ज्वालामुखी के पुनः सक्रिय होने के बाद रेड अलर्ट जारी किया है? इसका आंसर इंडोनेशिया ने। नेक्स्ट, किस देश में सातवें विश्व सैन्य खेल आयोजित किए जाएंगे? इसका आंसर है चीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने पैरा पैरा बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप में कुल कितने पदक जीते? इसका आंसर है दस पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य सरकार द्वारा बनाई गई बालू पत्थर उत्खनन की नियमावली पर वहां के हाई कोर्ट ने रोक लगा दी है? इसका आंसर है बिहार।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से भारत के किस क्यू खिलाड़ी ने आईबीएसएफ विश्व स्नूकर चैंपियनशिप के फाइनल में खिताब जीता? इसका आंसर पंकज आडवाणी ने भारत की आईबीएसएफ विश्व स्नूकर चैंपियनशिप में फाइनल जीता है। भारत के खिलाड़ी हैं पंकज आडवाणी, जिन्होंने आईबीएसएफ विश्व स्नूकर में चैंपियनशिप का फाइनल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2017 के फाइनल में भारत ने किस देश की टीम को हराकर खिताब जीता? इसका आंसर है पाकिस्तान को। एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2017 के फाइनल में भारत ने पाकिस्तान को हराकर यह खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो द्वारा हाल ही में सूर्य का अध्ययन करने के लिए प्रस्तावित मिशन का क्या नाम है? इसका आंसर है आदित्य एल वन। नेक्स्ट, उस पहली भारतीय महिला का नाम क्या है जिन्हें विश्व स्वास्थ्य संगठन अर्थात डब्ल्यू एच ओ का उपमहानिदेशक नियुक्त किया गया है? इसका आंसर है सौम्या स्वामीनाथन। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामपति रामनाथ कोविंद हाल ही में किस राज्य में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2017 का उद्घाटन किया है? इसका आंसर है हरियाणा में। हरियाणा में राष्ट्रपति ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2017 का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रितु फोगाट ने अंडर 23 विश्व चैंपियन विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता? इसका आंसर है रजत पदक। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांग्लादेश ने शरणार्थी रोहिंग्या मुसलमानों की वापसी के लिए किस देश के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? इसका आंसर है म्यांमार के साथ। नेक्स्ट, निम्न में से किस भारतीय पोत ने ऐतिहासिक हिंद महासागर अभियान के रास्ते को खोजा है? इसका आंसर है सागर ध्वनि। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली विश्वविद्यालय की किस कॉलेज का नाम बदलकर वंदे मातरम विश्वविद्यालय किया गया है? इसका आंसर है दयाल सिंह इवनिंग कॉलेज का नाम बदलकर वंदे मातरम महाविद्यालय किया गया है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा गेंदबाज टेस्ट क्रिकेट में 300 विकेट लेकर दुनिया में सबसे तेज बॉलर बन गया है? इसका आंसर रविचंद्रन अश्विन तेज गेंदबाज हैं जिन्होंने 300 विकेट तेजी से लेकर सबसे तेज बॉलर बन गए हैं। नेक्स्ट, हाल ही में भारतीय संविधान दिवस समारोह का आयोजन किया गया, इसका उद्घाटन निम्न में से किसने किया? इसका आंसर है रा-, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस केंद्रीय मंत्री ने राज्यसभा सदस्य के रूप में शपथ ग्रहण की है? इसका आंसर है के जी अल्फांस ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस राज्य सरकार ने हाल ही में 12 साल या उससे कम उम्र की लड़कियों के साथ बलात्कार के दोषियों को फांसी की सजा देने का प्रस्ताव की मंजूरी दी है? इसका आंसर है मध्य प्रदेश सरकार ने बहुत ही अच्छा कदम यहाँ पर उठाया है कि जो 12 साल या उससे कम उम्र की लड़कियों के साथ बलात्कार में दोषी पाए गए उन्हें फांसी की सजा का प्रस्ताव मंजूर किया गया है। बहुत अच्छा फैसला है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस पाटीदार नेता को वाई श्रेणी की वीआईपी सुरक्षा प्रदान की है? इसका आंसर है हार्दिक पटेल। नेक्स्ट, हाल ही में किस फिल्म को भारत में रिलीज नहीं किया गया जबकि इसे ब्रिटिश सेंसर बोर्ड द्वारा मंजूरी दी गई? इसका आंसर है पद्मावती, जो अभी बहुत ही चर्चा में आई हुई है कि इसको यहाँ पर भारत में रिलीज नहीं किया गया है जबकि ब्रिटिश सेंसर ने इसकी मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान ने हाल ही में किस देश पर मानवीय मुद्दों को राजनीतिक रंग देने का आरोप लगाया है? इसका आंसर है Bharat. Next question, supreme court ने किस राज्य की GCRG institute of medical science में 2017-18 सत्र के लिए एमबीबीएस कोर्स में किए गए दाखिलों को खारिज कर दिया है? इसका आंसर है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, विष्णुदास भावे पुरस्कार से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? इसका आंसर है मोहन जोशी को। नेक्स्ट, हाल ही में किस बैंक ने उद्यमिता को प्रोत्साहित करने हेतु स्वयं सहायता समूहों के लिए एक नई योजना की शुरुआत की है? इसका आंसर है आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर है 5 नवंबर को। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, DANX 17 हाल ही में चर्चा में रहा, यह निम्न में से क्या है? इसका आंसर है अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह रक्षा अभ्यास। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर से संबंधित महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन। बहुत ही उपयोगी साबित होने वाले क्वेश्चन हैं प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से। आपको हमारे किसी भी क्वेश्चन में संशय हो तो कमेंट जरूर दें। आप हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, जिससे हमारे सभी व्यूवर्स इसका फ़ायदा उठा सके। आप हमारे चैनल हिंदी 24 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करना न भूलें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।